हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने सीटूप चैनल जी के ट्रिक्स विसाधिक में तो दोस्तो फाइनली SSC जीडी वाले छात्रों के लिए बड़ी ओफिशली खुसकर भी आ चुकिया है जी है फ्रेंड्स फाइनली SSC ने जो है जीडी की आंसर की जारी कर बादी है जी हम फ्रेंड्स फाइनली ओफिशली लिंक को भी एक्टिवेट कर दिया गया है तो आई हम देख लेते किस तरह से आप अपनी अंसर की देख सकते है इससे पहले जो चैनल पर नए है प्लिस चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा और बेल आइकन जरू दे दूँगा देखिए SSC NIC मतला कि इसका जो चैनल दिया गया है इस पर आएंगे तो देखिए यहां पर module for candidates इसे हम open कर लेते हैं देख ले आपके लिए दे रखा है module for candidates response correct answer की and submission of representations if any मतला यदि आपके answer की में कोई भी मतला आपके answer की देख सकते है इसमें किसी प्रकार से कोई दिखका थो तो आप उसका response भी दे सकते मतलब कि objection ले सकते है इसको हम जैसे क्लिक करेंगे तो यहां पर क्लिक करने के बाद आपको link show होने लगेगी जो challenge करने की है वो यहां पर आपको screen दिखाई देगा home screen पर आप देख सकती जो भी हमने आपको पता है लेकिन उसके क्लिक करने के बाद आपको ssc.djrm.com वाली यह link open आपको दिखाई देगी तो इस पर हम क्लिक करते है और दोस्तों जैसे हमने उसे क्लिक किया तो देखे candidate login यहां पर option दे दिया है आप देख सकते है role number आपको डालना होगा और यहां पर से अपनी जो है अपना जो आपका admit card पर जो आपका password दिया जैसे आपकी date of birth रहती है ना जैसे मान के चलिए आपकी date of birth है 2 दिसमबर 1996 तो आपको 02121996 इस तरह से अपनी date of birth का जो है डाल देना है यहां पर वो आपका password रहेगा इसको बाद आप लोगिन कर सकते है तो इस तरह से login करने के पाद अपनी answer की देख सकते हैं तो finally आप देख सकते कि यहां पर SLC के द्वारा link को activate कर दिया गया है और आपकी जो answer कि यहां पर जारी करवा दे गए तो दोस्तों बड़े official update आप सभी के साथ में ने शेयर कर दी एसी अपडेट्स पाने के लिए हमेरे चैनल को प्रीज सब्सक्राइब कुजेगा नेक्स टूड़े में नेक्स सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें ख्याला क्योंकि वीडियो की description box में यहां की link मैं आपको दे दूँगा आप डारिक भी जो है अपना SLC के लिए answer की देखने के लिए login कर सकते है